हेलो एबरिवेड़ी आई होब डैट करके लेक्च्छर 3 के वे अनुसार आप बच्चों ने काफी अच्छे से उसको पढ़े होंगे कि टेंस का प्रियोग किस तरह से परजेंट में परजेंट के इंडिफिनिट और कंटिनुवस में किया जाता है तो पिछले कुछ क्लास के अनुसार मैं आपको बता दूँ कि परजेंट के अनुसार मैं आपको दो टॉपिक्स क्लियर कर चुका हूँ एक present का indefinite और दूसरा present का continuous दोनों में वही छो pattern होता आगया जो की present का था और जो की continuous का था तो indefinite और continuous के दोनों structures को देखा जाए तो 6 structure आपके present के definite में हुए और 6 हुए present के continuous में इस तरह से आप 12 structure बनाने के लिए सिख गए तो बच्चों आज मैं आपको अगले topic और ले चलता हूँ ताकि आप इसे enjoy करें और अच्छे से पढ़ सकें तो चलिए आज का जो आपका lecture 4 है उसमें आपको ये बताया जागा कि कैसे हम structure को बनाना सीखेंगे हाला कि पिछले कुछ classes में मैंने आपको खुद structure लिखा यामपल लिखा और से समझाया तो चलिए I think अब मैं इतना कह सकता हूँ कि आप बच्चों ने affirmative से negative से intuitive इस तरह से step by step छो structure बनाने के लिए सीख गए होंगे तो चलिए इसके बाद विजिन में रताता हूँ कि इसका pattern होता क्या है तो अगर हम नंबर एक की बात करते हैं जिसका नाम होता है affirmative तो affirmative है क्या है कि subject को रखना है आगे और यहां पर जो मैं आपको gaping छोड़ रहा हूँ यह different करता है auxiliary verb पे जैसा cancer हैगा उसके नुस्वार ही यहां पर डालना है क्या auxiliary verb अगर सब पो देठ हम बात करते हैं present indefinite का तो डूड़े जले जाज़ेगा continuous की बात करते हैं तो e gem आर देगिन आज का यह topic में रहा है बोर हैगा present perfect तो यहां पर जो आने वाला सहाय करे है वो कुछ और शाती साथ यहां पर आपको डालना है बहर का form जो आपको अलग-अलग हो सकता है और लास्ट में आपको लगाना होता है object और हम चाहें तो OW का प्रयोग भी कर सकते हैं तो आपने ए नमबर की सहायता से आप चाहें तो नमबर B, नमबर C, D, E, F भी सीख सकते हैं तो इस तरह से बच्चों आज का मेरा topic रहेगा आपके साथ present का perfect tense clear तो पिछले दो classes में मैं आपको बता चुगा था कि present indefinite क्या है continuous क्या है आज को topic है present का perfect perfect में कुछ खास बाते हैं जिसे हम ध्यान देना होता है जिसे मैं आगे बताता हूं तो चलिए सबसे पहले हम सुरू करते हैं present perfect के identification की बच्च का identification क्या होता है उसका पहचान क्या होता है कैसे हम पहचानेंगे कि वो question present perfect का है तो चलिए यहाँ पर मैं आपको बता दे रहा हूं कि अगर किसी sentence में जिसके हिंदी के last में चुका है या कर सकते हैं चुकी है या कर सकते हैं चुके हैं या फिर मैं बोल सकता हूं कि चुका हूं हाला कि इसके अलावे हम sentence में या है या फिर ई है यह है या हूं का प्रिवभी कर सकते हैं तो यहां तो समझी आप हिंदी के आपने आपने जुनियर क्लास में हिंदी में पढ़ा होगा कि क जब क क को हम तोड़ते हैं उसका संदी विश्यद करते हैं तो अधक का पलस अ होता है तो लाष्ट का उचान का निकला उसी तरह से मैं अगर बोलता हूं चुका मिन्स लाष्ट काता है या तो चुका है को हम या है बोल सकते हैं चुकी है को ई है बोल सकते हैं या चुके है को ए है बोल सकते हैं लेकि आपका जो पहशान रहेगा वो रहेगा चुका है चुकी है चुके हैं हखलाकि है मैं चुकी है को कर सकते हैं कर सकते हैं अब स króf समझने का परिकाब है जो मैं आपको पीछे दback CNN से बता रहूं कि चलिंए हम बात करता हो पर गयंट का तुम कि के और कि आड़ करते हैं तो इसका होता है दूसरा होग सकता है हो और थीसरा वो और चौता जो आपका हूं तो यह सिफा का पर्जेंट का हुआ बेशिक लेकिन फिलहाद जो गया टॉपिक पढ़ना है वो क्या पढ़ना है पर्फेक्ट तो अब हम पर्फेट की बात करते हैं तो इसका पहचान चुका या फिर चूकी या फिर चूके साथ में या ए भी हो सक करते हैं तो अगर हम करते हैं पर्जेंट को पर्फेक्ट के साथ तो अगर हम करते हैं पर्जेंट को पर्फेक्ट के साथ तो होता है पर्जेंट का पर्फेक्ट उसी तरह से करेंगे तो क्या बहुत जाए बच्चो चूका है चूकी है चूके है या फिर या है ए है यह तो यहां से हम come from सीगें कि परेंट परफेट का जो पहचान होता है वो दू तरह का हो सकता है चुका है चुकी है चुके है और नहीं तो यहीं है अब हम बात करते हैं sentence के pattern का जो दिया है आपका pattern of sentences जो कि मैं पिछले पिर से कर दो कि अगर हम लगाते हैं डू डज तो हमेशा भी बन अगर लगाते हैं ईजमर तो हमेशा भी फोर विर आज का टॉपिक है वह है जोर है तो है जोर के साथ जिसकी चार्शा में आगे डिटेल्स में करता हूं तो सबसे पहले आपका दिया गया है नंबर ए जिसका नाम होता है अफर्मेटिव सेंटेंस जिसको मैं पोजेटिव या असरेटिव या डिकलेटिव भी कर शकता हूं तो चले सबसे पहले दिया गया है आपका सब्जेक्ट और मैं बार बार बता रहा हूं कि जब भी कोई शह जागे है है हलाकि है जके साथ आप चाहें तो भरका तीशरा फॉर्म यहां परीश कर सकते हैं साथ में और अदर बढ़ है तो यहां पर हमें बच्चों यह शिखना है कि है जर्ब के साथ भीत्री लगता है तो भीत्री है क्या जैसे मैं बता चुका था कि अगर भीवन में जोडते हैं SES तो बनता है क्या B5 अगर हम भीवन में जोडते हैं ING जिसे हम gerund या parent participle करते हैं तो क्या बनता है B4 उसी तरह से आज के क्लास में हम चार्चा सीखेंगे कि भीवन में कौन सा ऐसा meaning है कौन सा लाइस टर्म है जिसके जोडने से भीथरी बनता है तो चले पहले बात करते हैं structures का कि दिया गया है subject plus has you have plus भीथरी plus object plus other but चले कुछ examples से समझा जाए कि कैसे कैसे apply करना होता है तो आपको यहां पर जो दिया गया है उसमें एक्जामपल में शबसे पहले आपको दिया गया है कि दे है उस प्रोब्लम दे हैं इसकी चर्चा मैं कर चुका हूँ आप सीफ चुके है कि दे एक पूलर है तो चले पहले हम यहां पर यह समझें कि कैसे है को apply करना होता है कैसे है को apply करना परता है तक च्छोटा सा नोट नोट दिया गया है जिसके माध्यं से आप के लिए शमाश सकते हो कि कहा पालगाना है है कहाँ नोट नमबर बन है और हैं है और हैं है और हैं के शाद ओलवेज भीत्री यानि हमेशा अभर्व का तिसरा अगर किसी भीवन में D हो, ED हो, EN हो और T हो लगा रहे तो ऐसे स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं? या उल्टे सब्द में ऐसे कह सकते हैं कि भीथरी बनाने के लिए अगर भीवन के लाश्ट में D, T, EN ऐसे सब्दों को जोड़ा जाए तो भीथरी का फॉर्म होता है, हलाकि according to exceptions कुछ ऐसे भी भीथरी फॉर्म होते हैं जिसमें इन सभी इस्ट्रक्चर का प्रयोग नहीं किया विथरी कह रहा ता एक ओर जाज़कारी देनों कि जितने भी भर फॉर्म से उसमें कुछ ऐसे बहुन से भुर फॉर्म से जिसका भी बीथरी से होता है, कि लेकिन हमें यह आडंटिफाइ करना होता है कि कौन से पॉश्य में, कौन से बुक्स में कहां पर भी लिथरी यूज तो हम कैसे पहचानेंगे कि कहां पर प्लेट भीटू है और कहां प्लेट भीत्री है तो इसकी चर्चा मैं करता हूं चलिए फिलार समझें आप यहां पर यह कि अगर हम भीवन में जोड़ते हैं डी जैसे भी हम बताया है कि भीवन में डी चलिए आप एजांपल समझें कि आपका भीटू भी हो सकता है और भीथ्री हो सकता है अभी मैं बताया कि इन दोनों को शमखने के लिए आपको SIMPLE सार्ट ट्रिक है जो आपको यूज करना है कि वह देखे आप दोनों दिये गए हैं भीटू भीथ्री चलिए मैं एक्जांपल समझगें अगर मैं यहां कर और दूसरा जाम पर मैं कर दूँ कि इस तरह से कि I have played तो देखे तो पहला जामपल में played ED का फॉर्म लगा हुआ है दूसरा जामपल में played ED का फॉर्म लगा हुआ है तो चलिए यहां पर यह समझना थोड़ा सा दिक्कत होगा उन बच्चों को जिसका basic थोड़ा कम जोड़ है तो मैं पहले चरचा कर चुका हूँ कि basic to high आपको ले जाना है तो आपको छोड़े-छोड़े points पर ध्यान देन होंगे जिससे कि आपका inter level के साथ साथ competition basis भी complete हो सके तो चलिए मैं आप पोगता दूँ कि इस question में आप देख रहे होगे कि I played जिसमें I subject है और played क्या है धर्व ले कौन सा धर्व है इसे पाशाने के लिए simple तरीका जबकि दूसरे याँ पर देख रहे हैं कि I have played तो वैसा ध्याने वैसा कोई भी भार्व का form जिसके लास्ट में आपको D T D T के साथ साथ E N ऐसे लगे रहते हैं तो क्या बनते हैं B3 तो कैसे हमको पाशाना के B2 B3 तो simple त साथ अगर इस structure के साथ उसके ठीक पहले है या है लगा हो या कोई और सहाक्रिया लगा हो तो ऐसे फॉर्म को बोलते हैं B3 और अगर कोई B3 का form जो देखने B3 लगे और उसके ठीक पहले कोई सहाक्रिया नहीं हो तो वैसे क्या बोलते हैं B2 जैसा कि आप जामपल देख सकते अगर कि पहल基本 के कि नहीं है इडम Means की यहां पर जो आगया प्लेड क्यों और में बैट करते हैं तो आपका है वो क्या है यह शालेख क्रिया उसके बाद डिया गया वह किसे रूप में भीत्री यानि वैसा प्लेफ और जो सहाइक क्रिया हम जो साहा क्रिया आ tough essent वो भी टू कहलता है चलिए आगे समझेए यहां पर जागा है पॉइंट नंबर बन में कि आल सिंगलर यानि किसी परकार का कोई भी सिंगलर हो तो परजेंट परफेक्ट में सिंगलर किसा समय सा है जिए लगता है उसी तरह से कि और पुलरल कोई पुलरल हो तो केबल है रगता है आई मतलब में ठीक है आई एक ऐसा स्ब्जेक है इडम से यह कि हमेसा एनिहाव है का यह परजोग करता है सब्सक्राइब और उस तरह से देखा जाए तो इसको फॉलो करें तो है के साथ अलबेज भी थ्री यानि हमेशा जो है भर्व के तीसरी फॉर्म का प्रियोग करना होता है अब हम बाते हैं एक्जाम्पल्स की ओपर आपके श्क्रीम पर लिखा गया है तो यहां पर आपका दिया गया है यहां पर आपका जो दिया गया है आपका जो आपका अपका हम और आपकर थोड़ा वैक मारते हैं यहां पर यह देखते हैं कि परजेंट परफेक्ट तो बच्चों मैंने आपको परजेंट इंडिफिनिट और परजेंट कंटिनिवस करनुसार परते का च्छो च्छो श्ट्रक्चर मिन्स अफर्मेटिव नेगेटिव इंट्रूएटिव इस तरह से आपको च्छो श्टचर बनाने के लिए सिखा दिया आई होब डैट आप बच्चे इंडिवाय करके घर में प्रेक्टिस क्यों होंगे कि कैसे आफ फर्मेटिव से निगेटिव बनता है निगेटिव से अफर्मेटिव यह बनता है यह फिर इंट्रूएटिव बना सकते हैं तो मैं फिर से रिपीट कर दूँ कि इस पैटर्न को कि कैसे आफर्मेटिव से निगेटिव निगेटिव से इंट्रूएटिव इस पैटर्न को क्लियरले शमाजना बच्चो बहुत आसान है क्यूंकि निगेटिव की बात करते हैं तो हमेशा एक्जुलारी भर के बाद आप इंट्रूएटिव इसके बाद बनता है डावीह जिसके बारे मारे मैं बता चुका हूं कि डावलीच मनाने के सिंप निपर जिए का जो है remaining 5 structures है आप उसको घर प्रैक्टिस करें हाँ in case अगर आपको दिक्कत होता है तो चाहे तो comment box में comment करके problem पूछ सकते हैं या चाहें तो फिर मेरे call पर call करके पूछ सकते हैं तो चलिए इसक्रास मैं अगला topic चलता हूँ जिसका number दिया गया है present का perfect continuous जो की present का last topic है मैं सुरू में बताया था कि हर tense का चार पार्ट मैंने पहला सुरू किया प्रहाने के लिए कौन present indefinite tense तो present indefinite number one present indefinite number two continuous number three perfect और last number four present perfect continuous tense तो बच्चो मैंने ही जिस्ट चर्चा किया present के perfect के बारे में और कल के lecture three में मैंने ये बताया था कि continuous की बारे में तो क्या बन जाएगा perfect continuous तो चलिए हम चर्चा करते हैं सबसे पहले कि present perfect continuous है क्या तो उसके लिए हमें पहले पछान पड़ागा identification क्योंकि मैं बार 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 बोल रहा हूं कि यह identification से होते हैं बहुत जोरी होते हैं अगर exam में आपको कुछ Hindi का question दे दिया जाए और दे दिया जाए option में यह heading में की change into English या do into English तो अगर माले concept ले सारे question आपको मिला के दिया गया है और यह बढ़ाना है कि translate करना है तो आप कैसे identify करोगे how to identify any problem कि this is the present tense past tense or future tense present में चार past म जारे जारे इस 12 structures तो 12 अस्ट जो टेंस है उसमें कैसे हम पहचान करेंगे तो सबसे पहले आपको देखना होगा identification या पहचान या पर्जेन का किस पार्ट का है पास्ट किस पार्ट का है और future का किस पार्ट का है तो आई होप बच्चों की आपने present का indefinite का ताहरती है ते है continuous का रहा है रही है रहे हैं perfect का चुका है चुकी है चुके हैं या फिर या है ए है ए है और last topic जो कि Honors का last है परजेन प्रफेट continuous tense जिस कहते हैं कि चुका नहीं बल कि ता रहा है तीर है है ते रहु अ रहा हूँ वोच लिए मैं continuous की चर्चा कर चुगा था पहले भी कि continuous में regularity लगतार की बात करते हैं तो उसके अनुसार जो आज का identification है present perfect continuous वो आपका हो जाएगा ता रहा है या का सिर्थ है ती रही है या का सिर्थ है ते रहे है तो देखे तो यहां पर आप रहा रही रहे हैं वो किसको सो करता continuous को लेकिर ऐसा मत समझेगा इसमें कि चुका चुके चुकी भी लग जाएगा क्योंकि continuous का मत्ता होता है regular लगतार अब मैं continuous की बात करता हूं और perfect continuous की बात करता हूं तो अंतर क्या है जिसको मैं clearly आगे के chapters में जो कि आगे के topic है time interest जिसमें time को जोड़ा जाएगा तो clear nation दा दूँगा फिलाल समझें कि continuous मता होता लगता है तो इसमें क्या है कि कोई काम अभी शुरू हुआ और कुछ समय तक जारी रहा that is called continuous जैसे मैं खेल रहा हूं अभी खेलना सुरू हुआ कुछ समय तक आओ खेलता रहुआ लेकिन बैसा कोई काम जो बहुत पहले या पुराने समय में शुरू हुआ था वो काम बिना खत्म हुए ठीक है बिना खत्म हुए अभी भी जारी है जैसे मैं कहा दूँगा कि मेरे पिता जी दस बरसों से इस विद्याले में पढ़ाते आ रहे हैं या पढ़ाते र रहा है और आगे के वर जाएगा मुंश समझे कुल recognizes में कुए काम सुरू होता है अर्ब कुछ समय तक आगे चलता रहा था लेकिन पर फेट आपी समय में लंबे समय किया के अंत में ता रहा है ती रही है ती रहे हैं अब पलस समय का प्रयोग रहे तो ऐसे बाक्यों को क्या करते हैं परजेंड परफेट कंटिनिवर्स टेंस क्लिए चलिए इसको ऐसे आप समझ सकते हैं कि मन ने जाए मेरे पिता जी दस वर्सों से इस बिद्धाले में पढ़ आत्रा समय का तो कितना है दस बर्सों से अब इसमें आपका दियागा है टॉपिक संटेंस के बारे पढ़ना निए पैटरन रॉप संटेंस है जिसकी चर्चा मैं पिछले तीन टेंसों में कर चुका हूं तो सबसे पहला जो आपका दिया टॉपिक है वो है फर्मेटिव अंक पूजेटीव या असरेटिव या डिकलेरेटि भी कर सकते हैं तो दिए सबसे पहला त्या या आपका सब्चेट और मैं बताया अभी पिछले ट्रच में कि सब्चार या तो है का परियोग करते हैं या इसी के अनुस ए हैव का परियोग करते हैं तो अगर दिया गया अब जद समझे हैं आप बारीकी कि जह हम perfect की चर्चा की हैं तो सिर्फ hedge और have लगा और hedge have के साथ हमें इसा क्या लेता है ? भागता तेश्रा फोन लेकिन यहाँ कंटिनुवर्स की बाग करते हैं कौन सा? perfect continuous तो hedge have के साथ आपको एक meaning लगाना पड़ता है एक मिनिंग जोड़ना पड़ता है जिसे बोलते है एंड जो कि के इसे को एक पूसा है और नहीं तो है इस है कि साथ हमेशा भी जबकि है या है भी नैस हमाई सब भी फॉर जिसके बारे हम पहले ही बता वह देखिए इसका structure कि पहिने दिया गया आपका subject फिर दिया गया hedge या have अब पलस been हम चाहें तो इसको deadly hedge been या have been भी लेक्षकते हैं पलस before it means कि before जिसके बारे मता चुका हूं कि कौन सा form है आई जी form है अब पलस object साथी साथ इस pattern में एक time दिया गया है तो time क्या है तो वह ऐसा time जो दो तरह का होते हैं जिसके बारे मागे मैं बताता हूं तो आपने देखा कि कोभी सहाय करिया जब यूज करते हैं तो according to the subject ठेक उसी तरह से आपका जो यहां पर दिया गया क्या है time यह time के उसारा आपके दो ची लगाना है या तो आपको लगाना है for और नहीं तो आपको लगाना है since since क्या होता है for क्या होता है इसे मैं बताता हूं लिए फिरहाल आप अस्ट्रक्चर समझें क्या है structure कि पहले subject और सवेट का नुसार has been या have been अब प्लस before plus object प्लस since या for plus time अब यहां पर एक छोटा सा point आप जाद रखें कि अकसर बहुत से बच्चे question में time देखें कि सुबह से पांच बरसों से एक महीनों से तो क्या समझते है कि यह question किसका है present perfect continuous का जो कि शही है लेकि कुछ ऐसा बच्चे ही होते हैं जो सोचते हैं क्या कि time नहीं अगर दिया गया है तो वो कोशन क्या है किसी और पैटरन का हो सकता है यह को जोड़ी नहीं है कि present perfect continuous के परते कोशन में आपको time दिया गया ही हो I hope that अगर time दिया गया है तो confirm है कि वो किसका है present perfect continuous का लेकिन अगर time नहीं दिया गया है तो हमको उसको basic identification जो मैंने क्या रहा है ती रही है ते रहे है इसके माध्यम से भी समझना होगा कि वो किसका है तो present perfect continuous का जैसे समझें अगर हम बोलते हैं कि मैं सुबह से खेलता रहा हूँ इस question में सुबह से क्या है time है तो clearly पास चल रहा है कि वो किसका है present perfect continuous का लेकिन मैं इसे ऐसे बोल दूँ कि मैं खेलता रहा हूँ अंतर यही ही किसो समय नहीं दिया गया है लेकिन आप पाशाम देखें कि मैं सुबह से खेलता रहा हूँ तो क्या आया ता रहा हूँ और मैं खेलता रहा हूँ तो समय रहे अथवा ना रहे इसक्या समय ना है present perfect continuous हां अंतर इतना आएगा कि अगर टाइम दिया गया है तो हमें structure में since for को add करना होगा तो कहां since कहां for वो आगे चर्चा करेंगे और अगर question में समय नहीं दिया गया है तो object तक बना करें question को छोड़ सकते है चले कुछ यांपर से को समझा जाए जैसे आपको यहां पर दिया गया है कि the driver driver क्या हो गया similar the driver has been driving आप देखिए हैं पर ing यानि यह जो फॉर आपको हो गया कौन सा हो गया भी फॉर अब करां हीज कार अपने गाड़ी को अपने कार को for two hours यानि दो घंटे तो दो घंटे आपको क्या हो गया समय लेकिन हम यह फॉर लगा है अब यह जो फॉर आपको लगा है यह फॉ farmers have been working in the field since morning अब देख रहेंगे बच्चे कि पहला जामपन में आपका दिया गया for जबकि दूसरी आपन क्या दिया गया आपका since तो आपके मन में confusion होगा excitement होगा कि हम कैसे since लगा दिये कैसे for लगा दिये तो चलिए मैं आपको समझाता हूं उससे पहले आप यह समझे कि जि यह के साथ मिन लगा दे मतलब हैजमी कर दे या हैग के साथ मिन लगा दे मतलब मतलब have been है इनस की हैज भी सही कारण यह किक लापना दीएं मैं जाप पर driving है भी 4 है और जब working है यह भी 4 है चले हिंदी की बात करते हैं तो समझें पहला हम करा दा driver has been driving his car for two hours यानि चालक अपने गाड़ी को दो घंटों से चलाता रहा है it means कि driver जो है अपने कार को पिछले दो घंटों से clearly पिछले दो घंटों से चलाता रहा है जिसे मानना जाए यह भी 5 बज़ा ठीक है पांच बें मॉनिंग तो मानना जाए पिछले दो घंटों से इट मिस की बहुत काम सुरू किया कितने बज़े तीन बज़े और वो काम सुरू होतने के साथ साथ वो काम अभी जारी है खत नहीं हुआ जारी है और आने वाले समय में जारी रहेगा नंबर दो की बात करते हैं तो farmers have been working in the field since morning यानी किशान लोग जो क्या है अपने खेतों में सुबह से काम करते रहे हैं मतलब काम करने का समय सुबह है वो काम खत्म नहीं हुआ है और अभी जारी है तो इस तरह से क्या देखें कि present perfect continuous में कोई काम पहले सुरू ह होता है जो बीना खत्म हुए present time में जाई रहता है चलिए इसके साथ हम आगे बढ़ते हैं और अभी मैंने बताया कि जैसे हैं जब भी अप्लाइक करते हैं तो according to time सब्सक्राइब उसी तरह से अभी मैंने हम चर्चा किया कि यह structure में कि since for plus time तो time मतलब समय को जानते हैं लेक जो कि आपको आगे competition क्या में भी काफिय काम देगा तो चलिए मैं इसको किलियरली सब्सक्राइब में इसको आराम से समझें यहां पर आपका दिया है कि की नोट नोट का मतलब होता है कुछ खास बात हैं तो ऐसे ऐसे नोट मैं हैर शेप्टर में आपको बताता रहूंगा तो आई थिंग आप करें क्या कि घर पे अपना जो नोट्स बुक है जो कौपी है जो डाइरी है उसमें नोट्स को किलियरली आप से लिखें और लिखने को भर पर रिविजन करें क्यूंकि यही नोट्स जो है आपको competitive exam में जो common leader होता है उसको solve करने में काफी help करेगा ना स समझे कि यहां पर दिया गया है नोट्स जिसमें दिया गया है टाइप सॉफ टाइम यानि समय के परकार समय के भेद तो समय कितने तरह को होते हैं समय के परकार क्या होते हैं तो यहां पर आपको दिया गया है आज कि there are two मतलब दो यानि समय जो आपको होते हैं वो दो तरह क को होते हैं आपका पहला जागी है period of time जिसका हिंदी होता अनिश्चित समय और दूसरा जागी है point of time मतलब निश्चित समय तो यहां पर आप देख रहे बच्चे कि जो समय होते हैं वो consistently दो तरह को होते हैं कुछ-कुछ question में आपको समय जो मिलेंगे वो क्या रहेंगे निश् समय रहेंगे जिसमें question का जो समय रहें रहेंगा अनिश्चित तो क्या बोलेंगो उसे period of time ओके I repeat it time दो तरह के इडिमिंस की there are two types of time number one point of time means definite time and number two period of time it means indefinite time और उसी के अनुसार हमको यह जागाना पड़ता है कि कहां पर sense है कहां पर form और चलिए मैं आपको यहां पर जिएगा कि tense का नुसार पहला का क्या हो गया period of time मतलब अनिश्चित समय तो अनिश्चित समय को हम indefinite time भी so कर सकते हैं और indefinite time को so करने के लिए हम जब भी लगाते हैं तो केवल for का प्रयोग कर सकते हैं ना कि since का जबकि दूसरे पार्ट के हम बात करते हैं तो दूसरे पार्ट में आपका क्या दिया गया है point of time point of time जिसे क्या बोलते हैं definite time यानि निश्चित समय तो निश्चित के लिए क्या लगेगा clear अब सवाल रहा कि यह for और since इन दोनों का हिंदी क्या होता है तो चले समझ लिए इन दोनों का जो हिंदी होता है वो होता है say for का भी हिंदी इसे और since का भी हिंदी say जैसे मैं सुबह से पढ़ता रहा हूँ सुबह से से क्या आगया? सिंस के रूप में मैं दो घंटों से पढ़ता रहा हूँ तो फॉर फॉर क्या लग गया? से का हिंदी हो गया तो फॉर का भी हंदी है तो क्या हो गया? से और सिंस के भी लिक्या हो गया से इटमिस दोनों के हंदी से वट दे यूज ओप सिंस और फॉर आर भेरी डिफरेंट तो कैसे ज़रा समझें तो चलिया हम पहले चर्चा करते हैं फॉर के बारे में कि फॉर कैसे लगाया जा सकता है तो आपको हैं पर दिया गया है Dage, Month, Years जवकि आप इस pattern में देखें जो आपका दिया गया है Point of Time में तो क्या देखें Name of Days, Name of Months, Name of Years ETC तो दोनों में आप क्या देख रहे हैं कि जो अनिश्चित समय है मतलब जिसमें फॉर लगाना है प्रिएड टाइम का पाठ है उसमें से इतने आगा है डेज, मंथ, इयर या सम भी रह सकता है, मेनी भी रह सकता है, मोर भी रह सकता है, इस तरह का प्रेटर्न तो यह सारे टॉपिक से हमें यह चलता पता कि समय क्या है, अनिश्चित, जबकि उन दीनों का नाम सो कर देंगे, उन दीनों का नाम के साथ महीनों का नाम, बर्स का नाम, किसी घटना का नाम, किसी अस्टेज, मतलब अवस्था का नाम, या फिर कोई टाइम, जो कि 24 आवर्स क यह क्या हो गया आपको 24 hours के बीच का timing हो गया कि मैंने आप आया कि पहले जुच करना हमको फॉर का तो फॉर के लिए आपको ध्यान देना पड़ेगा क्या जो दिया गया है डेज सिर्फ डेज ना कि नेम ऑफ डेज फिर दिया गया मंद्स फिर दिया गया इसके साथ हम चाहें तो आपका रहा सकता है सम या फिर हो सकता है आपका मेनी तो ध्यान दें कि डेज मंध इयर इसके साथ निमेरल यानि कोई अंक रह भी शक्ता है और नहीं भी यानि इसको हम ऑबलिग में भी लिख सकते हैं यानि दिन के साथ समय लगा रहे नमबर के रूप में 1,2,3,4 और 5 वाई इस तरह और के नंबर गुरुक में तो जैसे मन लेजा है कि अगर हम बोलते हैं इस तरह से हमें हमी कर देज दिनों से तो दिनों किया अपता किनों से नहीं तो ये दिनों से समय हों वह अनि्ष्षत यान्य प्यूंड प्लिद ऑक दीद टम दने क्या होता है एंक 20開始 और डेज लेगी मैं बताया कि दिनों महीनों शालों के साथ साथ कोई निमेरल यानि कोई संख्या भी हो सकता है इसके साथ अगर माले हम लागात है इस तरह से कि 5 दिनों से तो यह भी क्या हो गया आफ जिच्ची थिऊंगा क्यों कि क्लियरली यहां पर यह नहीं चल रहा पता कि कौन चंप 5 दिनों से तो वह सोंबार मंगलबार बुधबार कोई भी दिन हो सकता है तो समझे कि दीन महीना शाल सम्मेनी मोर इन सब के साथ नंबर हो अथ है हम लोग फो चलिए कि लिए अपको इसको समझें कि दूसरा आपको टॉपिक है वो क्या है पॉइंट ऑफ टाइम तो पॉइंट ऑफ टाइम जो है उसके लिए आपको देखना पड़ता है यह सारे अंतर क्या है यहां पर आपको दिया गया नेम ऑफ डेज जबकि मैंने भी क्या देखा फॉर में सिर्फ देज तो समझें अंतर के है जो एक आपका जो दिया गया है जिसमाल ले ज़ाएक आपका हुआ सिर्फ डेज देज हुए और दूसरा जो आपका हो गया नेम ओफ देज पढ़े समझें इसको जैसे माले हम बोलते हैं कि पांच दिनों से और इधर हम बोलते हैं अगर suppose that किस व्म भार से देखें किलियर ले यहां पर आपको दिया गए है डेज इसे 5-2 मोर्प थे किस शाद दिनों तो यहां पर क्या conten है कि कौन सा दिन है उसका नाम पता नही चल रहा है जैसे हम बोलेंगे महीनों से, नहीं पदल रहा है, कुछ बरसों से, अधिक बरसों से, या सिफ बरसों से, या चार बरसों से, तो यहां भी क्या है, कि लेरली टाइम का पता नहीं चल रहा है, तो क्या होगी आपका, period of time, तो इसके बनाने लिए क्या करेंगे, कि जो say है, उसक इधर बात करते हैं शोम बार्स से तो यहां पर हमको समय निश्चित दिया गया है कि कौन से दिन से सोम बार्स से उस तरह से आपको हम बात करते हैं सब्ता का या बात करते हैं महीना का या बात करते हैं बर्स का जैसे हम कर देंगे कि उन्हें सो ब्यालेस इसवी से एक बोल देंगे कि बरसों से तो उन्हें सो ब्यालेस यहां पर नाम सो कर रहा है और बरसों से नाम सो नहीं कर रहा है सोंबार से नाम बता रहा है लेकिन दिनों से नाम नहीं पचल रहा है अगर कर दें हम कि जनवरी से एक बोल रहे हैं महीनों से तो अगर महीनों से बोलेंगे तो अनिश्चित है तो फॉर लगाना होगा जनवरी से बोलेंगे तो निश्चित है तो सिंस लगाना होगा तो यहा नाम नहीं सोखिया गया है तो period of time मतलब फौर के साथ जैसे यहां पर रहा है आपका सोंबार से तो यहां पर तो सय है उसका प्रयोग क्या जाएगा उसके लिए हम लिखेंगे सिंस अब बचरा सोंबार से तो इसको मंडे भी हम कर सकते हैं तो समझें कि नेम ओफ डेज मंस इयर्स 24 आवर यानि सुबह से लेकर रात तक का बीच का कोई टाइम या कोई इवेंट जैसे बोलते हैं फर्स्ट वर्ल्ड वार पर संभी स्क्यूद क्या है एक इवेंट है तो य क्या है हमारे लाइफ के का स्टेज है तो क्या होजगा सिंस चाइल खुल तो इन सारे पेटर्स के साथ आपको लगाना है क्या इसके साथ आपको लगाना है सिंस और जिसमें समय सुना करें यानि अनिशित रहे तो क्या लगाना है फॉर हलाकि इन सब के साथ हम चाहें तो प फरवरी इस तरह से परयोगे कर सकते हैं तो I think आपने श्रमय के बारे में अच्छे से जान लिया समझ लिया फिर भी यह प्रैक्टिस की चीज़ी होती है क्योंकि एक example है ना कहा ला कि प्रैक्टिस नहीं करोगे आप पर्फेट नहीं बन पाओगे तो प्रैक्टिस बच्चों सबसे ज़रूरी है ऐसा नहीं कि मैंने इसको पढ़ा दिया कि हाँ बच्चों डेज मंथ इयर श्यम मेनी मोर के साथ क्या लगता है फॉर हो से ताव उसमें कुछ ऐसे रहे कि पिछले कुछ महीनों से तो इसके साथ भी फॉर ही लगेगा क्योंकि ह पिछले जनवरी से पिछले उने से लगाना होगा तो इसमें प्रैटिस की बात यह है कि आप घर पे आपके पास जो बुक्स अवेलेबल हो आप कुछ कुछ निकाले कुछ कुछ निकाले उसे बना के देखे कि कौन से कौश्चन में प्वाइंट आफ टाइम लग रहा है य इस तरह समझते हैं कि कुछ एंपल समझें कि कैसे कैसे है जिसे माल ने जाए कि आपको मैं समझाता हूं उस फॉर का एजामपल तो फॉर जो क्या आपका हो गया पिरियेड ऑफ टाइम और सिंस जो क्या पाइज पॉइंट ऑफ टाइम तो चलिए यहां पर आप समझे पहले फॉर का तो फॉर का जो यहां पाल है उसके लिए आपको करना होगा देसे माल्या कर देंगे कि चार और गंटों से अब यहाँ पर सिर्फ घंटों रहें या फर्क नहीं पड़ता है तो यहां पास चार घंटों से आपका समय पता नहीं चल रहा है कि कितने घंटे पहले या कितने बजह से तो यहां जो बने गा वह क्या बन जागा आपका प्लेगा फ्र Allah फीर चार के लिए आप फो यार फो भी लिख सकते हैं और घंटों से तो घंटे क्या देख रहा है कि आपका पुल रहे तो आवर्स अब यहां घंटा रहे मिनट रहे सकंड रहे ठीjsk級 यादर एख रहें कि अभी मैंने आ हमको बताया पीछे कि देज मन्ध ऐर ठीकि नेज मंन्थ इयर शेम हो या मैनी हो लिगया हम चाहें तो वहाँ पर minute second hours का प्रयोगी कर सकते हैं तो minute, second, hour अगर रहता है तो भी क्या करते हैं किसका प्रयोग करते हैं तो भी हम प्रयोग करते हैं four का, तो four एक ऐसा topic है जिसके माध्य हम समय समझेंगे कि कहां कहां पर लग सकता है तो ध्यान दे बच्चों कि घंटों या कह सकते हैं कि support that question में रहा गया minute या फिर रहा गया शेकन और इन सब के साथ अगर यहाँ पर कोई time से 1 है, 2 है, 3 है, dot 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 इस तरह से अगर लगाते हैं तो किसको प्रयों करेंगे? केवल फॉर्क है जबकि हम समझे जरा since के बारे में कि since क्या कहता है? तो since के बारे में जानकारी लेने के लिए समझे जिसे उधर मैंने लिखा कि minute से अब हम यहाँ पर कर देंगे कि बच्चपन से तो यहाँ पर आप कुछ लगाना होगा वो करना होगा since child hood तो यहाँ देख रहे है क्या कि बच्चपन से since childhood, जवानी से since youth, गुढपा से since old age, 15 अगस से इस अब क्या है? तो जिसमें clearly time का पता रहे उसके साथ हमेशा और anyhow आप since का प्रयूग करेंगे लेकि मैं फिर्व दाता हूं कि practice makes a man perfect बिना practice के आपके कुछ होने वाले नहीं है मैं कितनों समझा दूं कितनों पढ़ा दूं लेकिन जब तो प्रेटिस नहीं किलिएगा आपको अपना concept के लिए नहीं 4-5 यहां पस होने का बहुत सो सकते हैं लेकि मैं चाहता हूं कि बच्चों आप खुद एक homework हाला कि offline classes में homework दिया दाता है यहां classes आपको online है तो मैं देखने तो नहीं आँगा किन बच्चों को कि हां कौन से बच्चे ने practice किया कौन से बच्चे ने homework बनाया या क्या problem है नही करते हैं तो मैं मुझे बहुत खुशी होगी कि मेरे बच्चों ने कुछ practice किया हाँ एक बार मैं सफलता नहीं मिलेगी एक बार आप सीख नहीं पाओंगे तो मैं आपके लिए हूँ आप चाहें तो इस कि लेवनी समझ को समझ सकते हैं तो यहां पर आपको यह शमझना है कि कैसे sense का पर्योग कैसे fall का पर्योग तो बच्चों आज मैंने आपको दो टेंस पढ़ाया एक हुआ आपका number 3 present perfect tense जिसमें चुका है चुकी है चुके हैं जिसके साथ हैज है का प्रयोग करते हैं साथ में बहतरी अप्लाई करते हैं number 4 present perfect continuous tense जिसमें continuously किसी काम को किया जाता है जो शुरू होता पहले और लंबे समय तक जारी रहता है तो इसमें क्या देखे है has been या have been इसाथ का रखता है before लेकिन इसमें time हमको पढ़ना पड़ा जिसके लिए हम since और for का प्रयोग भी किये तो कहा since कहा for इसके जानगारे मैं details में दे दी तो I think आज का class आपको काफी अ पांच structures B, C, D, E, F उसी तरह से present perfect continuous का भी पांच structure B, C, D, E, F आप घर पे पूरा करे मैं चाहता हूँ कि यह 10 structure लग complete करे जैसे आपको शुरू के tense में मैंने आपको 6 structure बताया मैंने खुल बताया structure लिग दिया example दिया तो अब मैं चाहता हूँ कि आप as a practice as a homework इसे आप पूरा करे घर पे लिखे कि present perfect का या present perfect continuous का negative क्या होता है कैशे बनता है इंट्रुएटिव वैसे बनता है चलिए मैं आपको सवासा हिंट देता हूँ आपको present perfect continuous में has been और have been आया है तो बीन जो है आपका extra part है जबकि हैज और है जो है आपका main एक्जुरूरी बात करना हो तो हैज ह आपके बाद note लगांगे फिर बीन को पीछे कर देंगे उसी तरह से हैज हैप को हम आगे लेकिशे करेंगे अब आगी साम का सारा काम पीछे करेंगे अचलो बच्चो आज है क्लास आपने काफी किया है लेकिन अगी कुछ ऐसे बच्चे हैं जो मेरे चैनल को लाइक करें और सेर करें और डिकत्थ होता है कि कोई तॉपिश उम्ज़ना आया को स्ट्रॉक्चर मैं आया को ही आपना कर सकते हैं यह नीचे कमेंड बोक्स में अपना कमेंड सो करते हैं जिसका जिसका रिपलाइए आपको 24 आवर्श के दौरा नहीं मिल जाएगा तो कल के क्लास में कुछ नयाची होने वाला है क्योंकि आपका प्रजेंट खत्म हो चुका आपका आने वाला है पास्ट और फ्यूचर तेंस तो पास्ट में क्या है आपको एक्साइटमेंट लग रहा होगा लोग है सर मुझे जल्दी बता दिए कि पास्ट क्यों होता है लेकिन आप रखें मैं आपके सामने हूँ मैं आपको पढ़ाऊंगा और कल के topics आप मिस ना करें कि कल के topics में कुछ खास चानकारी देंगे जो कि आपको spoken skills में साथ में grammatically काफी strong होगा तो चले बच्चो आज का topics मैं यहीं पर रोगता हूँ आज क्लास यहीं खर्म करता हूँ और कल नए ज